नमस्कार दोस्तों, जब भी हम कहीं किसी के यहाँ जाते हैं या कहीं से गुज़रते हैं तो हम इस प्रकार के सुंदर से गुलाब के पुष्पों को देख के ललचा जाते हैं। हमारा ऐसा मन होता है कि काश यह गुलाब हमारे घर भी होते, यह पौधा हमारे घर भी होता तो हमारे घर की भी ये शोभा बढ़ाता। तो आप सोचते हैं और सिर्फ सोचते रह जाते हैं, लेकिन इसका पौधा आपको आसानी से मिल नहीं पाता है। आज मैं आपको एक ऐसा तरीका बता रहा हूँ, आपको जो भी गुलाब पसंद आए आप उसे आसानी से लगा सकते हैं। तो किस प्रकार आप उसे लगा सकते हैं मैं उसे आपको बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, आपको कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई गुलाब पसंद आ जाए तो आप क्या करें, उसकी ये कटिंग ले लें और उस कटिंग को अपने घर में लगा लें तो आपका वह पौधा बहुत जल्दी तैयार हो जाएगा और आपके घर में भी इस प्रकार के फूल खिलने लगेंगे। तो इसका तरीका मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले आप क्या करें, किसी भी गुलाब से इस प्रकार की कटिंग ले लें और कटिंग लेने के बाद में इस प्रकार से इसके पत्तों को काट दें और हमें लगभग पेंसिल साइज जितनी कटिंग रखनी है, ज़्यादा बड़ी भी नहीं और ज़्यादा छोटी भी नहीं। हमें इस बात का ध्यान रखना है, ये जो कलम हम लेंगे वह ज़्यादा नई भी नहीं होनी चाहिए और ज़्यादा पुरानी भी नहीं होनी चाहिए। लगभग चार से छः महीने पुरानी यह कटिंग होनी चाहिए और ज़्यादा पुरानी कटिंग नहीं होना चाहिए, नहीं तो वह ग्रोथ नहीं होगी। इस प्रकार की हम कटिंग लेंगे तो वह जल्दी ग्रोथ होने लगेगी। तो दोस्तों, इसे लगाने का जो समय है अक्टूबर से लेके फरवरी तक का, अक्टूबर से फरवरी तक के माह में ये बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ होता है। किसी भी प्रकार के आप फूल को लगाएं, फूल की कटिंग लगाएं तो वह अक्टूबर से फरवरी तक का समय इनके लिए बहुत अच्छा होता है और ख़ासकर अक्टूबर और नवंबर के महीने में उनकी कटिंग बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ होती है। तो हम इस प्रकार से कट कर देंगे। ये हमने इस प्रकार से कट कर दिया है। और आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि जब भी आप कटिंग लगाएं तो कुछ लोग क्या करते हैं, वे इस प्रकार से उल्टी लगा देते हैं, वह हो नहीं पाती है। आप ध्यान रखें, जब भी आप कटिंग लगाएंगे तो इसके जो कांटे हैं वह नीचे की ओर झुके हुए होने चाहिए। अब हम क्या करेंगे, इसमें से हल्की सी इसके छुकलों को हम निकाल देंगे ताकि इसमें जल्दी से रूट निकल आए। जल्दी से ग्रो करने के लिए या हम इसमें से ये हमने इसमें से थोड़े से थोड़े इसके छुकलों को हटा दिया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें हार्मोन की मात्रा बढ़ाने के लिए और इसमें किसी प्रकार का कोई फंगस ना लगे, हमारी कलम ख़राब ना हो, इसके लिए हम ये इसमें एलोवेरा का जेल लगा देंगे। इससे हमारी कलम को कोई नुकसान नहीं होगा और ये बहुत जल्दी ग्रोथ करेगी, इसमें बहुत जल्द रूट निकल आएगी। तो अब हम क्या करेंगे, मैं इस पॉलीथीन में लगा रहा हूँ, आप अपने गमले में लगा सकते हैं, आप अपने कहीं भी किसी भी स्थान पर लगा सकते हैं। मैं इस पॉलीथीन में आपको लगा के बता रहा हूँ। इसमें हम थोड़ा सा छेद कर लेंगे। छेद करने के बाद में हम इस कलम को आसानी से इसमें लगा देंगे और इसको अच्छी तरीके से मिट्टी को दबा देंगे और इसमें से हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पानी हमें ज़्यादा नहीं डालना है, पानी हमें कम ही रखना है। ये हमने पानी डाल दिया है ताकि इसमें नमी बनी रहे। और जब भी आप कलम लगाएं तो इसे शुरुआत में छाँव वाले स्थान पर रखें, इससे बहुत जल्दी ग्रोथ कराती है। तो आपने देखा किस प्रकार हम आसानी से गुलाब की कलम, गुलाब की कटिंग करके लगा सकते हैं। आशा करता हूँ यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। मिलता हूँ अगले वीडियो पे।